यहाँ हम अदानी समूह के शेयरों में lic की हिस्सेदारी और हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट के सार्वजनिक होने के बाद हुए नुकसान के संबंध में पूरी जानकारी सूचीबद्ध करते हैं। तीन, अदानी ट्रांसमिशन, अक्टूबर से दिसंबर 2022 तिमाही के लिए अदानी ट्रांसमिशन के शेयरहोल्डिंग डेटा के अनुसार lic के पास कंपनी में चार करोड़ छह लाख छिहत्तर हजार दो सौ सात शेयर या तीन दशमलव छह पाँच प्रतिशत हिस्सेदारी है। पिछले दो दिनों में अदानी ट्रांसमिशन शेयर की कीमत दो हज़ार सात सौ बासठ रुपये और पंद्रह पैसे से गिरकर दो हज़ार चौदह रुपये और बीस पैसे प्रति शेयर हो गई है। इन दो दिनों में सात सौ सैंतालीस रुपये और पचानवे पैसे प्रति शेयर की गिरावट आई है। जैसा कि lic के पास अदानी ट्रांसमिशन के चार करोड़ छह लाख छिहत्तर हजार दो सौ सात शेयर हैं। पिछले दो दिनों में अदानी ट्रांसमिशन के शेयरों में lic का शुद्ध घाटा लगभग तीन हजार बयालीस करोड़ रुपए, सात सौ सैंतालीस रुपये और पचानवे पैसे एक्स चार करोड़ छह लाख छिहत्तर हजार दो सौ सात है। चार, अदानी ग्रीन। हाल ही में दिसंबर 2022 को समाप्त तिमाही के लिए अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड के शेयर होल्डिंग पैटर्न के अनुसार lic के पास कंपनी में दो करोड़ तीन लाख नौ हजार अस्सी शेयर या एक दशमलव दो आठ प्रतिशत हिस्सेदारी है। अदानी ग्रीन शेयर की कीमत पिछले दो दिनों में चार सौ तीस दशमलव पाँच पाँच रुपये गिर गई है, जिससे पिछले दो सत्रों में लगभग आठ सौ पचहत्तर करोड़ रुपये का नुकसान हुआ है। पाँच, अदानी टोटल गैस। हाल ही में दिसंबर 2022 को समाप्त तिमाही के लिए अदानी टोटल गैस के शेयर होल्डिंग पैटर्न के अनुसार lic के पास कंपनी में छह करोड़ पचपन लाख अठासी हजार एक सौ सत्तर शेयर या पाँच दशमलव नौ छह प्रतिशत हिस्सेदारी है। अदानी ग्रीन शेयर की कीमत पिछले दो दिनों में नौ सौ तिरसठ दशमलव सात पाँच रुपये गिर गई है, जिससे पिछले दो सत्रों में लगभग छह हजार तीन सौ तेईस करोड़ रुपये का नुकसान हुआ है।